दोस्तों, भारत और जापान का जो रिश्ता है वो आज का नहीं है, बल्कि ऐतिहासिक है। दोनों देशों को क्लोज तरीन एलाइज भी माना जाता है और दोस्तों, ये जो दोनों देशों का रिश्ता है, ये आज का नहीं है, बल्कि आज के जापान बनने से पहले का है। द्वितीय विश्व युद्ध के दरमियान भी दोनों देशों के बीच में तब रिश्ता मज़बूत हो गया था जब जापान की तरफ़ से भारत को आज़ादी के लड़ाई में मदद किया गया था। आप सबको पता ही होगा कि किस तरीके से सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जापान से ही भारत को आज़ाद करने का लड़ाई का शुरुआत किया गया। और दोस्तों, आधुनिक इतिहास को अगर देखा जाए तो यहाँ पे जापान और भारत के ये जो रिश्ता है, ये अब और मज़बूत हो गया है, जहाँ पे दोनों देश अब हथियारों के ट्रेड को भी करना चाहता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को भारत और जापान के बीच में लगभग 10 साल से डिस्कस होने वाले एक ऐसे डिफेंस डील के बारे में बताऊँगा, जिसके बारे में आप लोग शायद ही सुने होंगे। दोस्तों, डिटेल में उस डील के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, जापान और भारत के ऐतिहासिक रिश्ते के बारे में शायद ही आप लोगों को बताना पड़ेगा। भारत के इंडिपेंडेंट के लड़ाई या फिर कहे तो आज़ाद हिंद फौज के बारे में जो लोग जानते हैं, उन्हें यह भी पता होगा कि इसके पीछे जापान का कितना भूमिका था। पर दोस्तों, ऐतिहासिक रिश्ते को अगर छोड़ दिया जाए और द्वितीय विश्व युद्ध में हार के बाद जापान जिस तरीके से उभर के आगे आया और जिस तरीके से एक इकोनॉमिकल पावर बन के आगे आया, उसके बाद इक्कीसवीं शताब्दी में भारत और जापान के बीच के जो नया रिश्ता शुरू हुआ उसे अगर देखा जाए तो ये भी दुनिया में सबसे क्लोज तरीन एलाई के रिश्तों में गिना जा सकता है। जापान और भारत खाली कुछ बायलैटरल फॉरम में ही एक दूसरे के साथ नहीं है, बल्कि कई तरीके के मल्टीलैटरल फॉरम में भी एक दूसरे के साथ है। चाहे वो क्वाड जैसे संगठन हो, जो कि चाइना को काउंटर करने के लिए बनाया गया हो, या फिर जी ट्वेंटी जैसे संगठन हो। दोस्तों, दोनों देशों के सामने चुनौती भी एक जैसा है और दोनों देशों के लिए समस्या भी एक जैसा है। और दोस्तों, ये समस्या है चाइना। और चाइना के इस समस्या के कारण जहाँ पे दोनों देश एक दूसरे के काफ़ी अधिक क्लोज है तो वहीं पे दोनों देशों के बीच में डिफेंस को भी या फिर कहे तो डिफेंस कोऑपरेशन को भी आगे बढ़ाने को लेकर काम किया जा रहा है। दोस्तों, आज से करीब करीब दस साल पहले भारत और जापान के बीच में shinmaywa US-2 जैसे एयरक्राफ्टों को लेकर एक चर्चा शुरू हुआ था। बेसिकली दोस्तों, इस चर्चे को इंडिया और जापान के बीच के नए इतिहास के सबसे बड़े या फिर कहे तो सबसे पहला डिफेंस डील के रूप में भी देखा जा रहा था। पर करीबन 12 साल बीतने के बावजूद ना ये डील हो सका और ना ही फ़िलहाल के समय में इस डील का कोई चर्चा है। दोस्तों, shinmaywa US-2 असल में जापान की तरफ़ से बनाया गया एक short take off and landing amphibious aircraft है, जिसे कि जापान के कंपनी shinmaywa की तरफ़ से निर्माण किया जाता है और इसे shinmaywa US-1A एयरक्राफ्टों के बाद निर्माण किया गया है। फ़िलहाल अगर देखा जाए तो इस तरीके के एयरक्राफ्टों का प्रमुख रोल है air sea amphibious rescue mission. और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को जब एक्सपोर्ट करने को लेकर जापान की तरफ़ से इरादे का ज़िक्र किया गया तो भारत की तरफ़ से भी साल 2010 के आसपास के समय में अपना इंटरेस्ट दिखाया गया। बेसिकली Indian Navy की तरफ़ से ऐसे 12 से 18 US-2 amphibious एयरक्राफ्टों को सर्च एंड रेस्क्यू एयरक्राफ्ट के रूप में अपने बेड़े में शामिल करने का इरादे का ज़िक्र किया गया, जिसका लागत करीबन 1.65 बिलियन डॉलर तक होगा। इवन दोस्तों, उस दरमियान खबर यह भी आया था कि खाली Indian Navy नहीं बल्कि इंडिया के कोस्ट गार्ड की तरफ़ से भी ऐसे एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए खरीदने का इंटरेस्ट दिखाया गया है। इवन ये भी तब खबर आया था कि अगर इस प्रपोजल के तहत आगे बढ़ा जाता है और Indian Navy और Indian Coast Guard के द्वारा इस तरीके के एयरक्राफ्टों को खरीदा जाता है तो इसमें से एक बहुत बड़ा बेड़ा अंडमान निकोबार आइलैंड के जो कमांड है वहां पे तैनात हो सकेगा। भारत के अथॉरिटीज की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि भारत इस तरीके के एयरक्राफ्टों को खाली खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड नहीं है, बल्कि इसे लोकली असेंबल भी करना चाहता है, जिससे कि इन एयरक्राफ्टों की कीमत जापान के मुकाबले में करीबन 25 परसेंट तक कम हो सकेगा। हालांकि यह भी बताया गया कि साल 2011 में दोनों देशों के अधिकारियों के बीच में इसे लेकर एक तरीके के नेगोशिएशन भी शुरू हुआ था। हालांकि दोस्तों इसके बाद खबर यह भी आया कि इस तरीके के प्रपोजल के फाइनलाइज किया जाने पर यह जापान के लिए द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पहला ऐसा महत्वपूर्ण मिलिट्री डील होगा जिसके अंतर्गत जापान अपने हथियारों को किसी अन्य देश को बेचेगा। अक्टूबर 2016 के दरमियान ShinMaywa कंपनी की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया कि लंबे नेगोशिएशन के बाद ShinMaywa कंपनी इन एयरक्राफ्टों की कीमत को घटाने को लेकर तैयार है और पर एयरक्राफ्ट 113 मिलियन डॉलर की लागत से ShinMaywa कंपनी बेचने के लिए तैयार है। इवन दोस्तों उस दरमियान इस तरीके का खबर भी आया था कि जापान और भारत के बीच में नवंबर 2016 में इन एयरक्राफ्टों को लेकर एक डील के ऊपर भी हस्ताक्षर हो सकता है। हालांकि दोस्तों तब ये खबर आया कि इस तरीके के डील को असल में तब के डिफेंस मिनिस्टर मनोहर पारिकर के द्वारा एक तरीके से स्थगित कर दिया गया, जबकि उसके दो साल के बाद मतलब साल 2018 में जापान के जो एम्बेसडर भारत में है उनके तरफ से जानकारी दिया गया कि जापान और भारत के बीच में अभी भी ShinMaywa US-2 एयरक्राफ्टों को लेकर नेगोशिएशन चल रहा है। और दोस्तों उसी साल मतलब साल 2018 के अप्रैल महीने में जापान और भारत के कंपनी महिंद्रा के बीच में एक एमओयू के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है, जो बेसिकली इस तरीके के एयरक्राफ्टों के डील को सपोर्ट करने को लेके है। मतलब अगर ये डील होता है तो महिंद्रा कंपनी के साथ मिलकर ShinMaywa भारत में इस तरीके के एयरक्राफ्टों के असेंबली के काम को अंजाम देगा। पर दोस्तों साल 2018 के बाद से लेके साल 2022 तक मतलब अब तक इसे लेके और किसी भी तरीके का कोई चर्चा नहीं हुआ। हालांकि दोस्तों कुछ जगहों में तो इस दरमियान ये भी दावा करने लगा गया था कि भारत इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर डील कर चुका है और भारत में ये एयरक्राफ्ट जल्दी शामिल होगा, पर कभी भी ना जापान की तरफ से और ना ही भारत की तरफ से ऑफिशियली इसे लेके कोई कंफर्मेशन आया है। पर अगर देखा जाए तो भारत और जापान के बीच में जब भी कोई डिफेंस डील को लेकर चर्चा होता है तो ऑब्वियसली इन एयरक्राफ्टों के ऊपर चर्चा अवश्य होता है। संभावित दोस्तों ये जो चार साल है इस दरमियान जिस तरीके से कोविड महामारी के कारण दो साल बर्बाद हो चुका है, उस कारण ऐसे डील को लेकर और चर्चा ना हो सका। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इस दरमियान भारत अपने आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को भी आगे बढ़ाया है, जिसके अंतर्गत अगर अभी चर्चा होता है तो जापान को काफी हद तक कॉम्प्रोमाइज भी करना पड़ेगा और इन एयरक्राफ्टों को खाली भारत में असेंबल नहीं बल्कि भारत में काफी हद तक भारतीय कंपोनेंटों के साथ भी निर्माण करना पड़ सकता है। हालांकि दोस्तों इस तरीके के amphibious एयरक्राफ्टों की अगर आवश्यकताओं को देखा जाए तो ये आवश्यकता काफी लंबे समय का है और भारत इस तरीके के एयरक्राफ्टों को हासिल करने को लेकर एक इरादे का जिक्र किया गया था और उस इरादे के तहत ही जापान की तरफ से अपने US-2i एयरक्राफ्टों का जहां पे ऑफर किया गया था तो वहीं पे रशिया के द्वारा भी अपने इसी तरीके के एक एयरक्राफ्ट का ऑफर किया गया था।
रशिया की तरफ से लगातार भारत को रशियन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर प्रस्ताव पे प्रस्ताव दिया जा रहा है, लेकिन भारत की तरफ से बेसिकली हर बार अपने झुकाव जापान के US-2 एयरक्राफ्टों के तरफ ही दिखाया गया। दोस्तों इसके पीछे भी कारण है जापान के इन एयरक्राफ्टों के क्षमता। बेसिकली shinmaywa US-2 एक seaplane मतलब समुद्र के ऊपर उतर सकने वाला प्लेन है जो समुद्र के ऊपर खाली उतरता नहीं है बल्कि यहाँ से टेक ऑफ भी कर सकता है, जिस वजह से ये नेवी के उपयोगिता को बढ़ा देता है, क्योंकि इस तरीके के एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके समुद्र के अंदर जहाजों से रेस्क्यू के काम को जहां पे अंजाम दिया जा सकता है तो वहीं पे क्षतिग्रस्त हुए जहाजों के नजदीक इसे लैंड करा के वहां तक सामानों को भी पहुंचाया जा सकता है। दोस्तों जापान के shinmaywa US-2 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसे ऑपरेट करने के लिए करीबन 11 क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें दो पायलट, एक सर्च एंड रेस्क्यू कोऑर्डिनेटर, दो ऑनबोर्ड मेंटेनेंस पर्सनल, तीन डाइवर्स, दो पैरामेडिक्स और एक सीनियर ऑपरेटर होते हैं। मतलब दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये कई तरीके के काम को अंजाम दे सकता है और इसके लिए कई तरीके के क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है। एयरक्राफ्ट की अगर कैपेसिटी को देखा जाए तो ये 20 पैसेंजर या फिर कहे तो 12 स्ट्रेचरों को कैरी कर सकता है। इसके अगर आकार को देखा जाए तो इसका लंबाई करीबन 33.46 मीटर मतलब 109 फीट 9 इंच है। इसका विंग स्पैन 33.15 मीटर मतलब 108 फीट 9 इंच है, जबकि इसके हाइट करीब करीब 9.8 मीटर मतलब 32 फीट 2 इंच है। इसके विंग एरिया 135.8 मीटर स्क्वायर मतलब 1462 स्क्वायर फीट के आसपास है और इसका एम्प्टी वेट करीबन 25,630 किलोग्राम के आसपास है। एयरक्राफ्ट के ग्रॉस वेट 55,148 किलोग्राम के आसपास है, तो वहीं पे इसके मैक्सिमम टेक ऑफ वेट करीबन 47,700 किलोग्राम के आसपास है। एयरक्राफ्ट में चार रोल्स रॉयस के A E two one double zero J turboprop engine का इस्तेमाल हुआ है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 3424 किलोवाट या फिर कहते हो 4592 हॉर्स पावर के आसपास है। एयरक्राफ्ट में इसके अलावा एक टी एट हंड्रेड टर्बोशाफ्ट इंजन का भी इस्तेमाल हुआ है, जिसका क्षमता करीबन 1017 किलोवाट या फिर कहते हो 1364 हॉर्स पावर के आसपास है। एयरक्राफ्ट में जो इंजन का इस्तेमाल हुआ है उसमें हर एक में छह ब्लेड का इस्तेमाल किया गया है। एयरक्राफ्ट के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो इसके मैक्सिमम स्पीड करीबन 560 किलोमीटर पर आवर या फिर कहे तो 300 नॉट्स है, जबकि इसका क्रूज स्पीड करीब करीब 480 किलोमीटर पर आवर मतलब 260 नॉट है, वो भी 6000 मीटर के मतलब 20,000 फीट के ऊंचाई में। इसके स्टॉल स्पीड करीब करीब 90 किलोमीटर पर आवर मतलब 49 नॉट्स है, तो वहीं पे इसका रेंज 4700 किलोमीटर मतलब 2300 नॉटिकल माइल है। एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता करीबन 7195 मीटर मतलब 23,606 फीट है। तो वहीं पे दोस्तों अगर जमीन के ऊपर लैंडिंग और टेक ऑफ डिस्टेंस को देखा जाए तो मैक्सिमम टेक ऑफ वेट के सहारे ये जो एयरक्राफ्ट है ये जमीन के ऊपर करीबन 490 मीटर लंबे रनवे से टेक ऑफ कर सकता है, मतलब 1610 फीट लंबे रनवे इसके लिए टेक ऑफ करने के लिए काफी है। लैंडिंग के लिए थोड़ा अधिक डिस्टेंस का आवश्यकता होता है और मैक्सिमम टेक ऑफ वेट के साथ ये 1500 मीटर लंबे रनवे के ऊपर लैंड करता है जो करीब करीब 4900 फीट होता है। पानी के ऊपर इसे लैंड करने के लिए काफी कम जगह का आवश्यकता होता है और वजन के साथ ये केवल मात्र 280 मतलब 280 मीटर लंबे या फिर कहे तो 920 फीट के लंबे पानी के स्ट्रिप के ऊपर से जहां पे टेक ऑफ कर सकता है, तो वहीं पे लैंडिंग के लिए इसे केवल मात्र 330 मीटर या फिर कहे तो फीट के लंबे पानी के स्ट्रिप का आवश्यकता होता है। कुल मिला के दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये एक बेहतरीन एयरक्राफ्ट है और इसे दुनिया के one of the best sea plane भी कहा जा सकता है, जिसे भारत के द्वारा खरीदने को लेके जापान के साथ बातचीत तो किया गया, लेकिन भारत की तरफ से इसे क्यों नहीं खरीदा गया या खरीदने के इरादे को क्यों ड्रॉप कर दिया गया या फिर फिलहाल कंडीशन में भारत और जापान के बीच में इसे लेके क्या चर्चा चल रहा है, इसके बारे में फिलहाल कोई जानकारी नहीं दिया जा रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।